नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बाजारों की चाल के अंदर। मैं हूं आपके साथ अखिलेश राठी और बाजारों की चाल में आप सबके लिए एक बार फिर से लेकर आ गया हूं कमोडिटी बाजार का अपडेट। जानेंगे कि शाम के कारोबारी सत्र में कमोडिटी बाजार हफ्ते के पहले कारोबारी दिन कैसा ट्रेड करता नजर आ रहा है और कमोडिटी बाजार पर कहां पर कितने कमाई के मौके हैं, एक्सपर्ट्स का क्या मानना है, सबसे इंपॉर्टेंट कि एक्सपर्ट्स क्या कहते हैं, आगे जाके कहां पर कमाई मिलेगी, किस कमोडिटी में क्या लेवल्स रहेंगे, ये सब जानेंगे और टॉपिक्स क्या रहेंगे ये भी जानने की कोशिश करेंगे, सब कुछ डिस्कस करेंगे। सबसे पहले स्टार्ट करेंगे नॉन agri कमोडिटीज में सोने और चांदी से। तो सोने और चांदी में देख रहे हैं कि आज सोने की जो कीमतें हैं थोड़ी रिवाइव हुई हैं। गोल्ड इंटरनेशनल स्पॉट मार्केट के अंदर जो सुबह $1940 की रेंज में था, अब $1950 की रेंज में आ गया है और इस समय $1955 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, आधे फीसदी की बढ़त है। वहीं चांदी भी 1.5% की बढ़त के साथ $25.17 पर ट्रेड करती नजर आ रही है। सुबह के मुकाबले देख रहे हैं कि शाम के कारोबारी सत्र में सोने चांदी की जो प्राइसेस हैं उनमें ज़्यादा तेजी बनती नजर आ रही है। कीमतें अभी भी वही मिड रेंज है, नॉर्मल ही है, कोई ज़्यादा बहुत लंबी तेजी तो नहीं आई है, लेकिन हाँ ऐसे कह सकते हैं कि पहले के मुकाबले जो कीमतें हैं उनमें कुछ सुधार देखने को मिला है, हल्का फुल्का सुधार है, हल्की फुल्की तेजी यहाँ पर सोने चांदी की कीमतों में बनती नजर आई है। अब ये ऐसा हुआ क्यों है, सोने चांदी में निचले स्तर से खरीदारी किन कारणों से लौटी है, ये जान लेते हैं। सबसे पहला कारण है डॉलर का तेज होना। डॉलर की कीमतों में तेजी आई है, रुपया कमजोर हुआ है, उसकी वजह से देख रहे हैं कि सोने चांदी की जो कीमतें हैं उनको सपोर्ट मिलता नजर आ रहा है। यूएस डॉलर में तेजी देखने को मिली है, रुपी पे थोड़ा प्रेशर पड़ता नजर आया है। और दूसरा, अभी जो यूएस फेड है वो भी अपनी मॉनेटरी पॉलिसीज को थोड़ा टाइट कर सकता है। इस बार वो 50 बेसिस पॉइंट्स की बढ़ोतरी कर सकता है, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है विश्लेषकों के अनुसार कि यूएस फेड अपनी आने वाली बैठक में अब जो मॉनेटरी पॉलिसीज़ हैं उसके ऊपर भी कुछ एक्शंस ले सकता है, जिसकी वजह से जो असर होगा पूरी ही वर्ल्ड वाइड economy पर ज़रूर पड़ता नजर आएगा। तो ये कुछ कारण है जिसकी वजह से सोने चांदी की जो कीमतें हैं उन पर असर पड़ता नजर आ रहा है। बात करेंगे यहाँ सब कच्चे तेल की। तो कच्चे तेल में देख रहे हैं कि WTI $95 पर है, 2.75% की गिरावट है। ब्रेंट crude oil 2.5% की गिरावट के साथ $100 पर ट्रेड कर रहा है। कच्चे तेल की कीमतों में आज शाम के कारोबारी सत्र में भी वही नरमी देखने को मिल रही है। जैसा सुबह बाजार खुलता नजर आया था, शाम के कारोबारी सत्र में भी बाजार वैसा ही ट्रेड करता नजर आ रहा है। कीमतों में इधर उधर ज़्यादा ऊंची नीचे देखने को नहीं मिली है, ना ही कीमतें ज़्यादा नीचे गई ना ही ज़्यादा ऊपर। एज it is जो बाजार आज ओपन हुआ था वैसे ही इस समय ट्रेड कर रहा है।
कच्चे तेल की कीमतों में गिरावट के कारण हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि IEA देशों द्वारा SPR यानी स्ट्रेटेजिक रिजर्व से crude को जारी करना, चीन की तरफ से कच्चे तेल की मांग घट जाना क्योंकि चीन में लॉकडाउन है, इन सब की वजह से कच्चे तेल की जो प्राइसेस हैं उनमें एक नरमी देखने को मिल रही है। और जब तक चाइना मार्केट में दोबारा नहीं लौटता है या फिर ऐसा कोई फैक्टर नहीं बनता है जिससे कच्चे तेल की जो सप्लाई है वो बाधित हो, तब तक कच्चे तेल की जो कीमतें हैं ऐसी नरमी के साथ ट्रेड करती रहेंगी। basemetals में भी देख रहे हैं कुछ ज़्यादा खास तेजी मंदी बनती नज़र नहीं आ रही है। लाल निशान के साथ basemetals का बाजार ट्रेड करता नजर आ रहा है। तो ये तो बात करी थी हमने यहाँ पे नॉन agri कमोडिटीज़ की। यहाँ सब आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे agri कमोडिटीज़ की, जानेंगे कृषि फसलों का बाजार कैसा ट्रेड करता नजर आ रहा है और शुरुआत करेंगे सबसे पहले हम यहाँ पे guar कॉम्प्लेक्स से। तो guar गम और guar सीड में हमने ठीक ठाक तेजी बनते हुए देखी है। अभी भी कीमतें देख रहे हैं कि सपोर्ट लेवल्स पर ही हैं। कीमतों में देख रहे हैं कि अप्रैल वायदा तो 12,170 पर है, लेकिन मई वायदा 12,380 के ऊपर है। 1.5-1.5% की करेक्शन guar गम के अप्रैल और मई वायदे में है। वहीं guar सीड के अप्रैल और मई वायदा भी लाल निशान पर है, 0.75% की करेक्शन है। मई वायदा guar सीड का 6400 के ऊपर है और guar सीड का अप्रैल वायदा 6290 पर। guar गम guar सीड में देख रहे हैं कि ऊपरी स्तर से हल्की सी प्रॉफिट बुकिंग आई है, लेकिन ओवरऑल जो फंडामेंटल्स हैं guar गम guar सीड के मजबूत ही हैं। अमेरिका में crude बढ़ाने की बात की जा रही है, crude का प्रोडक्शन बढ़ाने की बात की जा रही है, जिससे कहीं ना कहीं भारत की जो guar की जो एक्सपोर्ट डिमांड है उसको सपोर्ट मिलेगा, एक्सपोर्ट बढ़ेगा तो कीमतों में तेजी आएगी। और guar का प्रोडक्शन इतना है नहीं और यहाँ की जो डोमेस्टिक कंजप्शन है वो भी ठीक ठाक है। ज़्यादातर guar व्यापारियों ने, किसानों ने स्टॉक किया हुआ है, जिसकी वजह से जो आगे जो तेज़ी है guar में वो देखने को मिलती रहेगी। हमारे जो एक्सपर्ट हैं केडिया एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया, उनके अनुसार guar गम यहाँ से अब आगे 15,000 तक के लेवल्स दिखा सकता है और guar सीड 8,000 तक के। तो guar गम guar सीड में निचले स्तर पर खरीदारी में रहने की सलाह दी जा रही है हमारे जानकार द्वारा। बात करेंगे यहाँ से अब कॉटन की। तो MCX cotton में हमने यहाँ पर 43,000 के ऊपर कॉटन को सस्टेन होते हुए देखा है। हालांकि जो निशान है कॉटन में वो लाल निशान ही देखने को मिल रहा है। लाल निशान के साथ ही कॉटन प्राइसेस ट्रेड करते नजर आ रहे हैं। दूसरा जो कॉटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया है उसने भी अपने कॉटन 2021-22 के कॉटन के उत्पादन अनुमान में कटौती की है। इसका भी असर कहीं ना कहीं मार्केट पर पड़ा है। तीसरा, विदेशी बाजार तेज हैं, जिसकी वजह से हमने कॉटन के जो प्राइसेस है इंडिया में तेज होते हुए देखे थे।
चौथा जो कारण है कॉटन में तेजी का वो है भारत की कपास मिलों में ठीक ठाक मांग होना। तो कॉटन के जो प्राइसेस हैं डोमेस्टिक लेवल पर भी मिलों की तरफ से ठीक ठाक ही देखने को मिले हैं। कपास की जो फसल है 2021 में भारी बारिश की वजह से, पिंक बॉल वॉर्म आर्मी की वजह से ख़त्म होती हुई नज़र आई थी, नष्ट होती नज़र आई थी। उसका असर भी कहीं ना कहीं कपास की कीमतों पर पड़ा था। किसानों ने भंडारण कर लिया था, स्टॉक कर लिया था, जिसकी वजह से अब जाके किसानों को इसका फ़ायदा मिलता नज़र आ रहा है सीज़न के आखिरी चरण के अंदर। लेकिन हमारे जो एक्सपर्ट हैं वायदा बाज़ार की बात करें तो केडिया एडवाइजरी के जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं अजय केडिया जी, उनके अनुसार 15 अप्रैल के आसपास MCX cotton वायदा में गिरावट बननी शुरू हो सकती है, जो कि कॉटन के प्राइसेस को नीचे में 32,000 तक लेके जा सकती है। तो कॉटन में अगर कोई वायदा बाजार में ट्रेड कर रहा है तो थोड़ा कॉशियस हो जाएं, थोड़ा सावधानी के साथ ट्रेड करें, ऐसा अजय केडिया का कहना है। बात करें बिनौला खल की, तो बिनौला खल देख रहे हैं कि ना ही ज़्यादा तेजी की ओर जा रहा है, ना ही मंदी की ओर गिर रहा है, एक सीमित कीमत पर ही स्थिर है हो गया है बिनौला खल। 3400 का लेवल दिखाने के बाद फिर से वही 3000 3100 वाले लेवल पर टिक गया है। 3000 के नीचे भी नहीं जा रहा है, 2900 तक अभी तक कारोबार करता नजर नहीं आया है काफ़ी लंबे समय से। लेकिन 3400 का लेवल भी काफ़ी लंबे समय से बिनौला खल ने नहीं दिखाया। अभी जो बिनौला खल है वह ऐसे ही कंसोलिडेशन वाले मोड में ट्रेड करता नजर आता रहेगा। फंडामेंटल्स मजबूत नजर आ रहे हैं, लेकिन वायदा में जो कीमतें हैं वो एक ब्रेकआउट लेवल नहीं दे पा रही हैं, ना ही सस्टेन हो पा रही हैं ऊपरी स्तर पर, जिसकी वजह से जो बिनौला खल है उसमें नरमी देखने को मिल रही है। बात करेंगे यहाँ से अब कैस्टर सीड की, तो कैस्टर सीड देख रहे हैं कि अप्रैल वायदा 6900 के ऊपर है, वहीं मई वायदा 7100 के ऊपर। हमने कैस्टर सीड में ऊपरी स्तर से प्रॉफिट बुकिंग बनते हुए देखी है, लेकिन कुल मिलाकर फंडामेंटल्स मजबूत ही हैं। कैस्टर में 6900 के आसपास, 6900 से 7000 के बीच में खरीदारी में रहा जा सकता है, ऐसा हमारे एक्सपर्ट्स का मानना है। और निचले स्तर पर खरीदारी में रह के आने वाले दिनों में 7200, 7250 के जो लेवल हैं फिर से देखने को मिल सकते हैं। वहीं लंबी अवधि में कैस्टर सीड 8000 तक के भी लेवल्स दिखा सकता है। बात करेंगे यहाँ से मसालों की, तो जैसे अब ये धनिया हो गया 12,500 के ऊपर है, हरे निशान पर है, 1.25% की तेजी है। जीरा हो गया 22,500 के ऊपर है और हल्दी ने 10,000 का लेवल भी टच किया था, लेकिन फिर वहाँ से जो कीमतें हैं टिक नहीं पाई, 9,400 9,500 की रेंज में आ गई। अभी जो मसाले हैं, हमारे जो एक्सपर्ट हैं केडिया एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया जी, उनका ये मानना है कि मसालों में अभी ये शॉर्ट कवरिंग मूव देखने को मिल रहा है, निचले स्तरों से महज एक खरीदारी देखने को मिल रही है। नो डाउट कि मसालों की जो फंडामेंटल्स हैं, स्पाइसेस के जो फंडामेंटल्स हैं, कुल मिलाकर तेजी की ही ओर है। लंबी अवधि में हल्दी की जो कीमतें हैं उनमें तेज़ी का ही रुझान है। धनिया और जीरे के फंडामेंटल्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग नज़र आ रहे हैं। दोनों की बुआई इस बार कम हुई है, कम देखने को मिली थी और जिसकी वजह से जो प्रोडक्शन है वो भी कम ही रहने वाला है। थोड़ा बीच में अराइवल प्रेशर बना था जिसकी वजह से हमने कीमतें एक रेंज में आते हुए देखी थी, कंसोलिडेशन मोड देखने को मिला था। लेकिन अभी भी जो ये एक रेंज देखने को मिल रही है मसालों के अंदर, वो भी एक महज एक शॉर्ट कवरिंग मूव है। अजय केडिया के अनुसार अभी मसालों में थोड़ा सावधान हो जाना चाहिए। अभी यहाँ से हल्की सी यहाँ से मसालों में करेक्शन बनती नज़र आ सकती है। अब कितनी जाएगी ये वक्त बताएगा, लेकिन मसालों में अभी यहाँ से करेक्शन बनती नज़र आ सकती है, तो थोड़ा कॉशियस होकर ट्रेड करने की ज़रूरत है। लेकिन इसी बीच उन्होंने ये भी बताया कि मसालों में जो असली तेज़ी आएगी और जो शानदार तेज़ी आएगी वो जून, जुलाई और अगस्त, इन 3 महीनों में देखने को मिलेगी। तो तब मसालों में अच्छी तेज़ी देखने को मिलेगी। बाकी अभी जो देखने को मिल रही है ये एक शॉर्ट कवरिंग मूव है, इसमें थोड़ा सावधान रह के ट्रेड करने की ज़रूरत है। वहीं एडिबल ऑयल्स की बात करें तो एडिबल oil पैक लगातार तेज़ी की ही ओर है। रिफाइंड soyabean oil हुआ, sarson तेल हुआ और sarson रिफाइंड सोया सीपीओ हुआ, पामोलिन हुआ, कोई भी तेल उठा लें, सारे के सारे तेल महंगे महंगे ही देखने को मिल रहे हैं। हमने जो तेल के दाम है वो तब से और महंगे देखने को मिले हैं हम लोग को, जब से रशिया और यूक्रेन का जो युद्ध है वो शुरू हुआ है। दरअसल भारत सूरजमुखी का तेल के निर्यात आयात के लिए यूक्रेन पर निर्भर है। ज़्यादातर जो सूरजमुखी का तेल का आयात है भारत यूक्रेन से ही करता है, लेकिन वहाँ पे अभी युद्ध की स्थिति है जिसकी वजह से वहाँ से निर्यात सूरजमुखी के तेल का बंद हो गया है। तो ऐसे में जो सूरजमुखी के तेल की खपत करने वाली इंडस्ट्रीज़ थी, लोग थे, उन्होंने दूसरे तेलों की ओर रुख किया। दूसरे तेलों में sarson आ गया, soyabean आ गया, फिर आपका सीपीओ आ गया। सबसे ज़्यादा भारत में सीपीओ की खपत की जाती है और सीपीओ भारत इंडोनेशिया और मलेशिया से मंगवाता है। तो वहाँ पर भी इंडोनेशिया और मलेशिया में भी पाम के प्राइसेस पर एक दबाव पड़ा, पाम के जो सप्लाई है उस पर दबाव पड़ा है, क्योंकि जो खपत है वो वर्ल्ड वाइड ज़्यादा हुई है। क्योंकि सिर्फ भारत अकेला नहीं है जो सूरजमुखी के तेल का आयात करता था यूक्रेन से, और भी बहुत सारे देश हैं जो यूक्रेन से सूरजमुखी के तेल का आयात करते हैं और वो अब सीपीओ पर शिफ्ट हुए हैं। तो इसकी वजह से सीपीओ के जो प्राइसेस हैं उनमें तेज़ी देखने को मिली। और सीपीओ का सिर्फ खाने में ही नहीं बल्कि बायोफ्यूल में भी इस्तेमाल किया जाता है। तो सीपीओ सिर्फ एडिबल oil के साथ ही नहीं रिलेट करता बल्कि crude के प्राइसेस से भी रिलेट करता है।
तो अगर CPO तेज होगा तो उसका फ़ायदा कहीं ना कहीं रिफाइंड को मिलेगा, और अगर रिफाइंड तेज होगा तो उसका फ़ायदा सोयाबीन और बाकी तेल तिलहन को मिलता नज़र आएगा। तो ये एक चेन है जिसमें देखते हैं कि अगर एक खाद्य तेल तेज होता है तो उसका असर दूसरे पर की कीमतों पर भी पड़ जाता है। तो वही रुझान हम अभी होता हुआ देख रहे हैं खाद्य तेलों में, और जो तेज़ी है खाद्य तेलों में ये आगे भी ऐसी जारी रह सकती है। सरकार ने फैसला तो लिया था कि 1 अप्रैल से की जांच करेगी थोक विक्रेताओं के पास कितना स्टॉक है, खुदरा विक्रेताओं के पास कितना स्टॉक है, लेकिन जो तेज़ी है वो भारत से तय नहीं होती है। सरकार भी ये बात जानती है। जो खाद्य तेलों की मंदी तेज़ी है वो विदेशों से तय होती है। अगर विदेशों में $1 भी या कुछ सेंट भी कीमतें बढ़ती हैं तो भारत में भी उसका असर देखने को मिलता है, वैसी ही प्रतिक्रिया देखने को मिलती है। तो सरकार के जो एक्शंस हैं वो कहीं ना कहीं अभी विफल होते नज़र आ सकते हैं। बात करें यहाँ से सोयाबीन की, तो सोयाबीन में भी जो प्राइसेस हैं NCDEX पर 7,800 7,950 तक ही है, उससे ज़्यादा अभी तक नहीं देखने को मिले हैं अभी तक साल 2022 में। और अभी जो प्राइसेस हैं वो 8,000 के ऊपर जा सकते हैं, लेकिन ज़्यादा लंबी तेज़ी सोयाबीन में देखने को नहीं मिलेगी, थोड़ी सीमित दी ही रहेगी। 8,200 8,300 मैक्सिमम यही लेवल देखने को मिलता रहेगा अभी सोयाबीन का NCDEX पर। बाकी US soybean 1,660 के ऊपर है, वो $1,680 तक जा सकता है, लेकिन उसमें थोड़ा भी वक्त लग सकता है। बाकी अमेरिका में जो सोयाबीन का रकबा है इस बार 2022-23 में वो बढ़ सकता है। इस बार किसान मक्के की जगह सोयाबीन की फसल को अमेरिका में ज़्यादा तरजीह देंगे। और ग्लोबली 2021-22 के सीज़न के प्रोडक्शन की बात की जाए तो ग्लोबली प्रोडक्शन कम रहेगा। सोयाबीन की सप्लाई अभी हाल फिलहाल में हमने पहले भी टाइट देखी है और अभी भी टाइट देखने को मिलती रहेगी, यानी कि कम देखने को मिलती रहेगी, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं प्राइसेस को भी सपोर्ट रहेगा। और भारत में भी इस बार तिलहन की बुआई का जो रकबा है वो बढ़ने के कयास लगाए जा रही हैं, ऐसी अटकलें लगाई जा रही हैं कि भारत में तेल तिलहन का जो रकबा है बढ़ सकता है। सोयाबीन की बुआई का रकबा इस बार बढ़ने का अनुमान लगाया जा रहा है, क्योंकि जिस हिसाब से बाकी तिलहन के दाम जो बढ़े हैं उसकी वजह से उसका असर कहीं ना कहीं सोयाबीन की कीमतों पर भी ज़रूर देखने को मिलेगा, जिसकी वजह से किसान भारत में सोयाबीन की बुआई ज़्यादा करने का मूड बना रहे हैं। तो ऐसे में हो सकता है कि जब बुआई का समय आए तो सोयाबीन की जो प्राइसेज हैं, सोयाबीन की जो कीमतें हैं, उनमें एक नरमी देखने को मिले। तो नरमी उस समय से शुरू हो सकती है सोयाबीन में। तो अपने हिसाब से डिसीजन लें कि आपको ऊपरी स्तर मिल रहा है तो तब बेच दें, बाकी थोड़ा बीज अपना बुआई के लिए बचा के रखें। कहीं ऐसा ना हो कि जैसे साल 2021 में हुआ था कि सोयाबीन की बुआई के लिए बीज ही उपलब्ध नहीं था, ना किसानों के पास ना सरकार के पास, और जो कुछ बचा कुचा था बीज था वो दागी था। तो इसलिए अपना थोड़ा माल बुआई के लिए भी बचा के रखें।
बात करेंगे यहाँ से अब मेंथा oil की। तो मेंथा में हमने ऊपरी स्तर से प्रॉफिट बुकिंग आते हुए देखी है, लेकिन मेंथा के जो फंडामेंटल्स हैं ठीक ठाक ही देखने को मिल रहे हैं। बाग उत्पादन तो कम रह सकता है क्योंकि बुआई कम रहेगी। दूसरा फंडामेंटल इसकी डिमांड का है। अगर डिमांड अच्छी रहती है, ओवरऑल कुल मिलाकर ठीक ठाक रहती है, क्योंकि अब कोरोना से लॉकडाउन तो नहीं है भारत में कहीं भी, अभी डिमांड अगर ठीक ठाक रहती है इंडस्ट्रियल लेवल पर तो जो मेंथा के जो प्राइसेज हैं वो तेज़ देखने को मिल सकते हैं। अभी मेंथा के जो प्राइसेज हैं एक्सपर्ट्स के मुताबिक 1150 से लेकर 1200 के बीच में देखने को मिल सकते हैं MCX पर। तो ये था एक छोटा सा कमोडिटी बाजार का अपडेट कि शाम के कारोबारी सत्र में कमोडिटी बाजार कैसा ट्रेड करता नजर आ रहा है और जानकारों की क्या राय थी कि जानकार क्या बता रहे हैं कि आगे जाके किस कृषि फसल में कितनी मंदी तेजी देखने को मिल सकती है। फिलहाल बाजार की चाल में अभी के लिए बस इतना ही, लेकिन आप कहीं जाएगा नहीं क्योंकि मुनाफे की खबर लगातार यूं ही बनी हुई है Market Times TV पर।